नमस्कार दोस्तों, कक्षा दसवीं विज्ञान का महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर मैं फिर से उपस्थित हो चुका हूं और मैं गारंटी देता हूं कि आपके एग्जाम में किसी न किसी शिफ्ट में ये सारे क्वेश्चन चाहे बहुविकल्पी के रूप में चाहे लघु उत्तरी के रूप में जरूर आएंगे, तो पढ़िएगा जरूर। और इस बार बहुविकल्पी का वेटेज भी ज़्यादा है, तो इस बात का ध्यान रखते हुए वीडियो को पूरा देख लेना ताकि कोई भी चीज़ छूटे नहीं, आपके काम की चीज़ ही बताई जा रही ताकि आप बोर्ड एग्जाम 2023 में अच्छा कर सको। तो चलिए आपका समय ना बर्बाद करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप बोर्ड एग्जाम 2023 की तैयारी कर रहे हो और class 10th में हो तो सारे सब्जेक्ट की तैयारी यहाँ पर आराम से कराई जा रही है। सारे most important question, previous year paper, model paper, सारी चीज़ दी जा रही हैं। तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको फ़ायदा हो सके। तो चलिए बात करते हैं हम प्रश्नों की। तो पहला प्रश्न हमसे क्या कह रहा है कि चंद्रमा से देखने पर आकाश दिखाई देता है, यानी कि चंद्रमा से देखने पर आकाश किस रंग का दिखाई देता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा काला। चंद्रमा से देखने पर आकाश हमें काला रंग का यानी कि काले रंग का दिखाई देता है। अब बात करते हैं दूसरे प्रश्न की। दूसरा प्रश्न कह रहा है कि प्रिज्म से गुजरने पर सर्वाधिक विचलन किस रंग का होता है। प्रिज्म क्या होता है, एक कांच का टुकड़ा होता है, जब उसमें से प्रकाश गुजारी जाती है तो सबसे अधिक विचलन किस प्रकाश का होता है, यही पूछा पूछा जा रहा है। और यह 2011, 13, 17 के बी एस सेट में आ चुका है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बैंगनी रंग। ठीक, इसका सही उत्तर हो जाएगा बैंगनी रंग का सबसे अधिक विचलन होता है। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ बता देता हूँ, जैसे ये प्रिज्म हो गया, यहाँ पर वाइट लाइट यानी श्वेत प्रकाश जब जाता है तो यहाँ विचलन होने के बाद सबसे नीचे आता है, सबसे नीचे वायलेट यानी कि बैंगनी, और सबसे ऊपर जाता है रेड, ठीक, यानी कि लाल, और इस बीच में रहते हैं विबग्योर। मैं आपको किसी वीडियो में स्पेसिफिक बता दूंगा। यहाँ पे वायलेट रहेगा, फिर विबग्योर करके ऊपर जाएगा, तो यानी वायलेट का, बैंगनी का सबसे अधिक विचलन हुआ। ठीक, सबसे अधिक विचलन बैंगनी का हुआ और सबसे कम किसका हुआ, लाल का हुआ। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न कह रहा है आकाश का रंग नीला दिखाई देता है किस कारण से। हमें आकाश का रंग नीला दिखाई देता है आप भी जानते हो, बट किस कारण से, और ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाता है। 2013 ई एल में 15 के जी सी एफ वाई दोनों सेट में आया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आकाश का रंग नीला दिखाई देता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। आकाश का रंग नीला दिखाई देता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, प्रकीर्णन के कारण। ओके, अब ये प्रश्न बोल रहा है कि एक उत्तल लेंस है। उत्तल लेंस मतलब थोड़ा सा मैं यहाँ स्पेसिफिक कर देता हूँ, ये है उत्तल लेंस, ऐसा होता है आपको पता है, ये है उत्तल लेंस। ठीक, तो एक उत्तल लेंस की क्षमता 2 डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी होगी। देखो ये 2011, 12, 13, 17 में भी आया हुआ है और इस प्रकार के प्रश्न बस ये नंबर चेंज कर देगा, चेंज करेगा, बाकी चीज़ें वही आती हैं। तो देखो इसको हल कैसे करेंगे, एक उत्तल लेंस की क्षमता 2 डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी, तो इसका फॉर्मूला होता है P बराबर वन अपॉन एफ, और एफ होगा मीटर में। एफ क्या है, फोकस दूरी है उस लेंस की, और P क्या है, शक्ति है, क्षमता है इसको डायोप्टर से प्रेजेंट करते हैं, इसका मात्रक डायोप्टर है। तो अब क्या करेंगे, हमको दिया है दो डायोप्टर, तो यहाँ पे रख देंगे दो और डायोप्टर हो जाएगा ये वन अपॉन एफ मीटर में। अब देखो इसको यहाँ ले जाएंगे, दो को यहाँ लाएंगे, तो ये हो जाएगा एफ मीटर में और ये हो जाएगा वन अपॉन टू, यानी कि एक बटा दो मीटर। अब इसको सेंटीमीटर में कैसे बदलेंगे, F M is equal to, अब इसको सेंटीमीटर में बदलने के लिए हमको सौ से गुणा करना पड़ेगा, तो सौ से गुणा कर देंगे। अभी ये मीटर में है, सौ से गुणा करने के बाद ये बच गया फोकस दूरी हमारा पचास सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक, हमने कैसे किया, P बराबर वन अपॉन एफ फार्मूला लगाया, P की जगह दो रखा क्योंकि वहाँ दिया है, और वन अपॉन एफ हो गया, एफ को यहाँ भेजेंगे, दो के यहाँ, तो एक बटा दो मीटर है। जब इसको सेंटीमीटर में बदलेंगे, यहाँ पे ये सेंटीमीटर में ही हो गया, जब सौ से गुणा कर देंगे सौ सेंटीमीटर में हो जाएगा और ये हो जाएगा पचास सेंटीमीटर हो जाएगा। और ये प्लस में आया क्योंकि उत्तल लेंस की क्षमता और फोकस दूरी दोनों ही पॉजिटिव यानी कि धनात्मक होती हैं। तो चलिए अगले वीडियो में हम और अच्छे अच्छे प्रश्न लाएंगे जो कि बोर्ड एग्जाम में आए हुए हैं। मैं सारे पी वाई क्यू ही कराता हूँ ताकि आपके द्वारा बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छा मार्क्स लाया जा सके, इसलिए मैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही करवाता हूँ। अगला वीडियो और भी अमेजिंग होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों को भी शेयर कर देना ताकि वो भी पास हो सके, अच्छा से अच्छा नंबर गेन हो सके।